Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं फिर से हाजिर हूँ आप सभी के लिए टैरो कार्ड्स रीडिंग के साथ। और फ्रेंड्स, इस रीडिंग का टॉपिक है आपके crush आपको देखकर क्या फील करते हैं, आपके crush की आपके लिए क्या फीलिंग्स हैं, यहाँ पर हम चेक करेंगे। और फ्रेंड्स, हमेशा की तरह यह एक generalreading है, तो हो सकता है कि कुछ बातें कुछ व्यूअर्स के साथ रेजोनेट ना करें। जितना भी पार्ट आपसे रेजोनेट करता है उतना रखिएगा और बाकी को जाने दीजिएगा। और जेंडर फ्री रीडिंग है, जेंडर फ्री रीडिंग है, मेल फीमेल सभी देख सकते हैं और timelessreading है। आप जब भी देखेंगे आपसे रेजोनेट करेगी। तो शुरू करते हैं रीडिंग को और देखते हैं कि आपके crush आपके लिए क्या फीलिंग रखते हैं, क्या फील करते हैं जब वो आपको देखते हैं। Thank you God, thank you angels, thank you so much universe, thank you मेरे सभी ascended masters, thank you so much मेरे सभी स्पिरिट गाइड्स। प्लीज़ मुझे गाइड करें, प्लीज़ बताएँ कि हमारे व्यूअर्स को देखकर उनके crush क्या फील करते हैं। ओह माय गुडनेस, आपके crush की एनर्जी तो बहुत ही एनर्जेटिक है। बॉटम ऑफ डेक स्टार, बहुत जल्दी कार्ड्स जंप आउट होकर निकले हैं। काफ़ी कुछ कहना चाहते हैं आपसे, अगर आपकी बात नहीं हो रही है तो बात करना चाहते हैं, हाले दिल बताना चाहते हैं। माय गुडनेस, द डेविल, आपको लेकर तो बहुत ज़्यादा उनकी एनर्जी पीक पर है। आपसे बात करना चाहते हैं, क्लियर हैं वो, उनका विज़न आपको लेकर बिल्कुल क्लियर है। उनको ये लगता है कि आप वन एंड हंड्रेड टाइम्स उनके लिए परफेक्ट हो। जैसा कि मैंने कहा था कि बहुत पैशनेट एनर्जी है उनकी आपके प्रति। और यहाँ पर ज़ोडिएक साइन सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर water sign Cancer Scorpio Pisces है, fire sign Aries Leo Sagittarius है और earth sign Taurus Virgo Capricorn. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर तीन ऑलमोस्ट साइन मुझे दिख रहे हैं। और आपके पार्टनर जो आपके crush है ना, वो काफ़ी जेंटलमैन लगते हैं मुझे। जेंटलमैन या जेंटल वुमेन जो भी हैं, वो आपके लिए अपना कप ऑफ लव लेकर आ रही हैं या आ रहे हैं।
एंजेलिक ऑरा है इनका, और जब ये आपको देखते हैं तो इनको सेम फीलिंग आती है। इनको ये लगता है कि आप भी अपने अंदर कुछ एंजेलिक पॉजिटिविटी लेकर आई हो अर्थ पर। इनको आप अपने बराबर की लगती हो, या फिर यूँ कहें कि इनको आप इनकी सोल ट्राइब की लगती हो। इनको ये लगता है कि आप इनके सोल ट्राइब के हो, आपके जैसे ही इनकी आदतें हैं, आपकी आदतें बहुत ज़्यादा मैच करती हैं दोनों की। और ये पार्टनर जब भी आपको देखते हैं या आपके पास होते हैं, इनको एक दिल का सुकून मिलता है। यही रीज़न है कि ये बहुत ही खूबसूरत लड़कियों के बीच में होते हुए भी सिर्फ़ और सिर्फ आपके बारे में सोचते हैं, क्योंकि जब ये आपके पास होते हैं ना तो इनको एक सुकून मिलता है, आत्मा का सुकून मिलता है इनको। जैसा कि आपने भी कभी-कभी फील किया होगा कि जब आप किसी ऐसे पर्सन के साथ होते हैं जिससे मिलकर आपको ये लगता है कि आप सदियों पहले मिल चुके हैं, या फिर आपकी सोल उसको जानती है, या आप बहुत समय से जानते हो और बहुत अच्छी वाइब्स आती हैं आपको उस पर्सन के साथ। आपको लगता है कि इनके साथ समय पता नहीं चलता कब बीत जाता है, घंटों गुजर जाते हैं। तो यही कुछ फीलिंग्स आपकी crush की है आपको लेकर। उनको ये लगता है कि उनको आपके साथ बहुत ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करने को मिले। उनका माइंड बिल्कुल क्लियर है आपको लेकर। वो चाहते हैं कि आप दोनों की अच्छी फ्रेंडशिप हो, अच्छी बॉन्डिंग हो और आप दोनों के बीच कोई मतभेद ना हो, कभी आपके रिश्ते में दरार ना पड़े और ये रिलेशनशिप लॉन्ग टर्म चलने वाला हो, ऐसा वो आपको लेकर फील करते हैं। उनको आपसे एक पीसफुल एनर्जी मिलती है। आपके साथ, आप दोनों का साथ जब भी होता है, हो सकता है कि आप भी ये फीलिंग रखती हो उनके प्रति, जब भी वो आपसे मिलते हो आपको बहुत अंदर से सुकून मिलता हो, ऐसा लगता हो आपको कि ये समय थम जाए, एक भी क्षण आगे ना बढ़े, ज़िंदगी यूँ ही थम जाए। तो यही चीज़ वो फील करते हैं आपके लिए। Seven of cups, knight of wands. दुनिया में उनको बहुत सारी लड़कियां मिली हैं या लड़के मिले हैं, बहुत सारे लोगों से वो मिले हैं, लेकिन उनको अभी तक ऐसा कोई भी नहीं मिला जो उनको दिल का सुकून दे पाता, या फिर उनसे मिलकर उनको ये लगता कि हाँ यही है मेड फॉर ईच अदर। अपने लिए वो ऐसा पार्टनर ढूंढ रहे थे काफ़ी समय से जिससे मिलकर उनको ऐसा लगे कि वो बरसों पहले मिल चुके हैं, उनसे मिलकर उनको ऐसा लगे कि उनकी सोल जानती है। और अभी तक उन्होंने कई लोगों के साथ इंटरेक्शन किया है, कई लोगों से मिले हैं, बात की है, लेकिन उनको अभी तक कोई नज़र नहीं आया था। फाइनली अब उनकी नज़र आप पर पड़ी है, तो अभी ये बहुत हैप्पी हैं आपको लेकर, पॉजिटिव है, क्लियर माइंड है।
नाइट ऑफ वॉन्ड्स, आप लोगों का शुरुआती दौर हो सकता है फ्रेंडशिप का, या फिर कुछ व्यूअर्स के लिए ये भी हो सकता है कि आप लोगों ने अभी तक अपने विचारों का आदान प्रदान ही नहीं किया हो, आप लोगों ने अभी तक अपने जो मन में चल रही हैं बातें उनका एक दूसरे को एक्सप्लेनेशन नहीं दिया हो, एक दूसरे को बताया नहीं हो कि हम आपके लिए क्या फील करते हैं। लेकिन इस पर्सन के दिलो दिमाग में आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशन है, बहुत ज़्यादा आग है। ये आपको किसी और के साथ बात करते देखते हैं तो इनको जलन तो नहीं होती है, लेकिन इनको ये ज़रूर लगता है कि कहीं सामने वाले पर्सन से आप ज़्यादा इंटरेक्ट ना हो जाओ, या आप इनकी फ्रेंडशिप को समझने से पहले किसी और को अपनी फ्रेंडशिप का बैंड ना पहना दो, या आप किसी और से घनिष्ठता ना बढ़ा लो, ऐसा इनको फील होता है आपको लेकर। तो ये बहुत शीघ्रता से आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे अपनी बातें बताना चाहते हैं, आपसे अपनी इच्छा बताना चाहते हैं। सेवन ऑफ वॉन्ड्स, हालांकि आप हमारे व्यूअर्स अपने आप को गार्ड करके रखते हैं, आपने अभी तक मौका नहीं दिया है अपने crush को, या तो उन्होंने आपको मौका नहीं दिया है, या फिर लक बाई चांस ऐसा हुआ है कि आप दोनों को मौका नहीं मिला है एक दूसरे से अपनी बातों को शेयर करने का, एक दूसरे से अपने मन के भावों को बताने का। तो कुछ मामलों में उन्होंने अपने आप को गार्ड करके रखा हुआ है, कुछ मामलों में उनको ये भी डर लगता है कि अगर उन्होंने आपको प्रपोज़ किया तो आप उनसे दूर ना चले जाओ। हो सकता है कि अभी आपकी फ्रेंडशिप हो, अभी आपका शुरुआती दौर हो फ्रेंडशिप का, उनको ये डर लगता है कि अगर उन्होंने अभी आपको इस बारे में बता दिया तो आप उनसे दूर ना चले जाओ, आप उनको छोड़कर अलग ना हो जाओ, ऐसा उनको डर लगता है। तो अपनी कुछ फीलिंग्स को वो गार्ड करके रखते हैं, सही वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं। एट ऑफ पेंटिकल्स, काफ़ी मेहनती हैं, मेहनत कश हैं, जिस तरीके से अपने काम पर फोकस करते हैं, जिस तरीके से अपने काम के लिए, वर्क के लिए मेहनत करते हैं, ऐसे ही ये अपने रिलेशनशिप पर भी वर्क करेंगे, ये अपने रिश्ते पर भी वर्क करेंगे। ऐसा नहीं होगा इनके साथ कि आप इनको मैसेज कर रहे हो, आप कॉल कर रहे हो और ये आप पर फोकस ना करें, ऐसा नहीं होगा। ये पर्सन अपने रिलेशनशिप में इक्वल गिव एंड टेक देंगे और इससे पहले ये खुद को बहुत मजबूत बनाना चाह रहे हैं फाइनेंसेस में। इनको ये लगता है कि किसी को भी अपनी ज़िंदगी में लाने पर उसके लिए कुछ करना भी ज़रूरी है। अगर उसको आप अपना प्यार एक्सप्रेस करना चाहते हो तो गिफ्ट लेना और देना अपने प्यार अपने प्यार को ज़ाहिर करने का सबसे बेस्ट तरीका है। तो ये इसलिए भी अपने काम पर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, अपने स्किल को और ज़्यादा इम्प्रूव कर रहे हैं कि जब ये आपसे घनिष्ठता में आएँ तब ये आपको अपनी मनचाही चीज़ देकर खुश कर सकें, आपको मनचाहा गिफ्ट दे सकें, ऐसा ये फील करते हैं आपके लिए। क्वीन ऑफ कप्स, इनकी नज़र में आप एक बहुत ही डेडिकेशन वाली लेडी हो या मैन हो, जिसको अपनी फैमिली और वर्क से बहुत प्यार है, जो सिर्फ अपने आप पर फोकस करती है, अपनी डिज़ायर्स पर फोकस करती है, अपनी फैमिली पर और अपने वर्क पर फोकस करती है। ये बात इनको बहुत अच्छी लगती है। इनके अकॉर्डिंग आपने अपनी एक हेल्दी बाउंड्री क्रिएट कर रखी है। ऐसा नहीं है कि आप रफ़ हो अंदर से या आप लोगों के प्रति पोलाइट नहीं हो, ऐसा नहीं है, लेकिन इनको ये पता है कि आपके अंदर वो पावर है कि आप खुद को कैसे एक्सप्रेस कर सकती हो सामने, वो आपके पास क्वालिटी है। आपको कहाँ पर इमोशनल होना है, कहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग होना है, ये आपको बखूबी आता है। तो ये आपसे ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं। द डेविल, इनकी जो एक शरारत भरी ख्वाहिश है आपको लेकर वो ये है कि ये आपके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, अलोन टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और आपके साथ मस्ती भरे म्यूजिक पर थिरकना चाहते हैं, नाचना चाहते हैं और उस मोमेंट को, उस क्षण को, उन पलों को यादगार बनाना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि जैसा इन्होंने कभी अपने लिए सोचा है, ये चाहते हैं कि जैसा इन्होंने अक्सर सीरियल्स में देखा है कि एक शाम खास हो, स्पेशल हो, वो इस तरीके से उस शाम को क्रिएट करना चाहते हैं। इनकी ये डीप डिज़ायर है, ये एक इनकी बरसों से सजोई हुई ख्वाहिश है कि इनका एक पर्सन हो जो दिलो जान से इनका हो, इन, जिसे इस इनकी सोल कहे कि हाँ ये मेरा है, और उसके साथ ये एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। तो ये हो सकता है कि आपको निकट फ्यूचर में बताएं भी कि ये आपके लिए कितनी ज़्यादा हॉट फीलिंग्स रखते हैं। और देखिएगा back to back the star और six of wands, page of pentacles, इनको उम्मीद है कि इनको इस रिलेशनशिप में विक्ट्री मिलेगी। इनका दिल कहता है, इनकी अंतरात्मा कहती है, इनकी सोल कहती है कि इनको इस रिलेशनशिप में विक्ट्री मिलेगी। और ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं अपनी सोच को लेकर, ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं अपने थॉट को लेकर, ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं इस बात को लेकर कि आप इनकी लाइफ में आओगी। और यही रीज़न है कि ये शादी का भी सपना देखते हैं और ये सपना ये देखते हैं कि आप दोनों की दोस्ती बहुत गहरी हो, दिन प्रतिदिन बढ़ती जाए और एक दिन वो आए जीवन में जब आप इनके घर पर दुल्हन बनकर आओ, इनकी लाइफ पार्टनर बनकर आओ, इनकी जीवन संगिनी बनकर आओ या जीवन साथी बनकर आओ अगर मेल हैं तो। और ये पेज ऑफ पेंटिकल्स, इनकी इनकी ज़िंदगी में आप ही आप होंगे, सिर्फ आप, क्योंकि ये एक ऐसा परिवार चाहते हैं जिसमें हस्बैंड वाइफ में बेतहाशा प्यार हो, बेतहाशा मोहब्बत हो और बस उनकी दुनिया हो खूबसूरत सी और वो अपनी दुनिया में खुश रहें। तो ये है आपके crush की फीलिंग्स आपके लिए, जो वो आपको देखकर फील करते हैं, महसूस करते हैं। अब हम चेक कर लेते हैं सोलमेट्स ओरेकल कार्ड से कि वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं वो आपसे। Thank you God, thank you angels, thank you universe, thank you so much. Please मुझे गाइड करें, thank you. Bottom of deck है अट्रैक्शन। तो जैसा कि कार्ड्स में भी निकल कर आया है कि उनको बहुत अट्रैक्शन है आपके साथ। नथिंग टू वरी अबाउट, आपसे कह रहे हैं कि कोई चिंता की बात नहीं है। रीचिंग आउट, उनको ये लगता है कि आप उनकी पहुंच से दूर हो। Pay attention to the sign, उनको ये भी लगता है कि जैसे यूनिवर्स ने आपको उनसे मिलाने के लिए ही भेजा है। एक्सपेक्ट ए मिरेकल, तो एक चमत्कार की उम्मीद करते हैं कि ऐसा एक क्षण आएगा जब चमत्कार होगा और उस क्षण में उनके अंदर इतनी पावर आएगी कि वो आपसे अपना हाल दिल बयां कर सकेंगे। ट्विन फ्लेम स्टेजेस, हो सकता है कि कुछ व्यूअर्स ट्विन फ्लेम्स हो यहाँ पर और कुछ डीप सोलमेट जर्नी में हो। लव बिलीफ्स, आपसे कह रहे हैं कि अगर आपको बिलीफ नहीं है कि आपसे कोई प्यार करेगा तो इस सिस्टम को बदलिए और आप बहुत लवेबल हैं, आप बहुत ज़्यादा लव अफेक्शन अचीव करने वाले पर्सन हैं। आप एक ऐसे इंसान हैं जो अपनी लाइफ में दूसरों से बहुत ज़्यादा अफेक्शन को अचीव कर सकता है। बॉटम ऑफ डेक था हमारा अट्रैक्शन, उनको आपसे बहुत बहुत अट्रैक्शन है। तो फ्रेंड्स, ये है आपके crush की फीलिंग्स आपके लिए। I hope reading आपको पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट की हो। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो please like, share, subscribe my channel. Thank you so much for watching.